अब हम जा रहे हैं mahakal जी के मंदिर। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर चल रहा था कंस्ट्रक्शन का काम, क्योंकि mahakal लोक में हवा और तूफान के कारण बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया था, तो उन्हीं को ही सुधारा जा रहा था। फिर हम अंदर गए mahakal जी के दर्शन करने के लिए। मंदिर से निकलने के बाद हम गए mahakal लोक दर्शन करने के लिए। और हम जब लास्ट बार ujjain आए हुए थे तो मैंने mahakal लोक का पूरा एक vlog बनाया हुआ है, इसलिए मैंने इस बार कोई भी vlog नहीं बनाया। तो जिनको भी mahakal लोक का दर्शन करना है वो मेरे पुराने vlog देख सकते हैं। हम चलते चलते थक गए थे तो हम थोड़ी देर वहाँ पर आराम से बैठ गए। फिर हमने दर्शन किया बड़े गणेश जी का। वहाँ बहुत ही ज़्यादा भीड़ थी, इसलिए मैंने वहाँ की वीडियो नहीं बनाई। और यहाँ पर harsiddhi mata जी के मंदिर के पास भी गणेश जी हैं। यहाँ पर भी गणेश जी का नाम लिखा हुआ है। तो गणेश जी का नाम है harsiddhi mata ke lal. तो हमें हरसिद्धि माँ के लाल के भी दर्शन करने को मिल गए। आप देख सकते हो कि लाइटिंग चेंज होने से गणेश जी और भी ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। पास में ही एक और मंदिर था, बैकुंठ धाम मंदिर। ujjain में पास-पास में ही बहुत सारे मंदिर हैं। उसके बाद हमने खाया डोसा। और जब हम मार्केट की तरफ गए तो हमें एक और गणेश जी के दर्शन करने को मिले। दर्शन करने के बाद हम चले गए वापस अपने रूम पे, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा टायर्ड हो गए थे। और हमने रूम पे ही मंगाया खाना, जो कि आप देख सकते हो। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो please do like, comment, share and subscribe to my YouTube channel which is Richesh Mehra vlog. Bye.